तो फाइनली इतने छोटे छोटे टीवी स्पॉट्स के बाद वार्नर ब्रोज और लेजेंडरी पिक्चर्स ने Godzilla vs Kong का ट्रेलर ड्रॉप कर दिया है और ये ट्रेलर बहुत ही खतरनाक और ज़बरदस्त लग रहा है। ये फिल्म लेजेंडरी फिल्म्स की फोर्थ फिल्म है जो कि उनके मॉन्स्टर वर्स जो एक जॉनर अगर मैं कहूँ उसकी फोर्थ फिल्म हमें देखने को मिलेगी और इसमें बिल्कुल full on King Kong versus Godzilla देखने को मिलने वाला है, जो दो धरती के सबसे बड़े मॉन्स्टर्स है वो फाइनली हेड टू हेड जा रहे हैं। बट सबसे बड़ा सवाल इस पूरे ट्रेलर को देख के और इस पूरी फिल्म के ऊपर एक ही है कि आखिर ये दोनों एक दूसरे से लड़ क्यों रहे हैं। तो इस मॉन्स्टर वर्स की जो लास्ट फिल्म आई थी 2019 में Godzilla the king of monsters, उसमें Godzilla एक अच्छा मॉन्स्टर में देखने को मिलता है जो प्लेनेट अर्थ को बचा रहा है और अगर धरती को कोई बचा सकता है तो वो Godzilla ही है। पर अब ऐसा क्यों है जो हमें Godzilla vs King Kong में देखने को मिल रहा है कि अब Godzilla से धरती को बचाने के लिए हमें King Kong का सहारा लेना पड़ रहा है और वो दोनों हेड टू हेड जा रहे हैं। तो मैं ट्रेलर की बात करूँ तो ट्रेलर बहुत ही फैंटेस्टिक लग रहा है और जो विजुअल इफेक्ट्स है मेनली जो इस फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट होने वाला है ऑब्वियसली, वो बहुत ही बेहतरीन और बिल्कुल स्मूथ नज़र आ रहा है। जो हमें सबसे पहले ट्रेलर में King Kong का विजुअल देखने को मिलता है जो कि एक शिप पे उसे ले जाया जा रहा है, मतलब बहुत ही स्टनिंग देखने को मिल रहा है, बिल्कुल रियलिस्टिक लगता है। और उसके बाद पूरे ट्रेलर में जितना भी फाइट सीक्वेंस है और जो डिस्ट्रक्शन है सब कुछ बहुत ही अमेजिंग लगता है। और आप ये सोच सकते हो कि जब ये थिएटर में हमें देखने को मिलेगा बड़े स्क्रीन पे तो मतलब मज़ा ही आ जाएगा। तो ट्रेलर में हमें एक छोटी बच्ची देखने को मिल रही है जो कि सिर्फ शायद पूरी दुनिया में अकेली ऐसी इंसान है जो King Kong से कम्युनिकेट कर सकती है। और एक सीन में हमें King Kong और उस बच्ची के कम्युनिकेशन का और रिलेशनशिप का एक एग्जाम्पल देखने को मिलता है। और हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये छोटी बच्ची है बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाली है इस पूरे स्टोरी में। तो ये King Kong वर्सेस Godzilla जो पूरी स्टोरी लाइन है ये पहले से बिल्डअप हो रही थी। और जो मोनार्क, हाँ अगर आप जानते ही होंगे, अगर आपने पिछली फिल्में देखी है Godzilla और King Kong की, तो मोनार्क एक सीक्रेट साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन है जिसने म्यूटो अटैक जो पहले हुआ था उसको कवर अप करने में भी काम किया था और Godzilla को मारने में भी हेल्प की थी, जो कि पिछली फिल्मों में हमने देखा है। तो इस फिल्म में भी हमें देखने को मिल रहा है। और 2017 में जो King Kong the Skull Island film आई थी उसमें भी एंड क्रेडिट सीन जो है, अगर आपने ध्यान से देखा है तो उसमें हमें मोनार्क ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बताया जाता है और उसमें Godzilla का भी रेफरेंस है। तो ये सब मिला के हम ये कह सकते हैं कि मोनार्क जो ये साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन है उसका ज़रूर कुछ लेना देना है इस लड़ाई से, क्योंकि Godzilla पहले हमारे पृथ्वी को बचा चुका है और King Kong तो सही है ही, तो आखिर ये दोनों आपस में क्यों लड़ रहे हैं, Godzilla पृथ्वी को ख़त्म करने के लिए क्यों आगे बढ़ रहा है। तो इसका ज़रूर मोनार्क से कुछ लेना देना है, ज़रूर उन्होंने ही कुछ ऐसा किया है जिसके कारण ये चीज़ अब हो रही है और ये लड़ाई हमें देखने को मिलेगी। और ट्रेलर के एंड में यार जो Godzilla अटैक करता है King Kong पे, और King Kong फिर एक हैमर जैसी चीज़ है जो I think dorsal plate है जो Godzilla के बैक पे होती है, उससे वो उसके ऊपर काउंटर अटैक करता है और फिर जो एक डिस्ट्रक्शन होता है और ट्रेलर एंड, मतलब यार ख़तरनाक लग रहा है ओवरऑल। और ये कुछ थ्योरीज हैं जो कि मुझे लग रहा है मेरे हिसाब से ये हो सकता है, और इंटरनेट पे ऐसी बहुत सारी थ्योरीज अब आ चुकी हैं। तो आपने भी ये ट्रेलर देख लिया होगा तो अपने व्यूज़ शेयर करो, कैसी लगी ये ट्रेलर और क्या लगता है आगे क्या हमें देखने को मिलेगा फिल्म में।
ये था मेरा review about this trailer, my reaction. मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में। Till then bye.